हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम 1857 revolt से संबंधित क्वेश्चन आंसर देखने वाले थे। शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, अंग्रेज भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब सम्मिलित की गई थी? तो ये सम्मिलित की गई थी दिसंबर 1857, सॉरी 1856 दिसंबर को। व्याख्या देखते हैं। दिसंबर 1856 में सरकार ने पुराने लोहे वाली बंदूक ब्राउन बेस के स्थान पर नवीन Enfield rifle, new Enfield rifle के प्रयोग का निर्णय लिया। इसका प्रशिक्षण डमडम, अंबाला, सियालकोट में दिया जाना था। इस नई राइफल में कारतूसों के ऊपर ऊपरी भाग को मुँह से काटना पड़ता था। जनवरी 1857 में बंगाल सेना ने यह अफवाह फैल फैल गई कि चर्बी वाले कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी है। सैनिक अधिकारियों ने यह अफवाह की जाँच किए बिना तुरंत इसका खंडन कर दिया, किंतु सैनिकों को विश्वास हो गया कि चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग उनके धर्म को भ्रष्ट करने का एक निश्चित प्रयत्न है। यही भारत यही भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम 1857 के विद्रोह का तत्कालीन जो है कारण बन जाता है। अगला है, भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालीन कारण था। तो तत्कालीन कारण अभी हमने देखा था सैनिक असंतोष, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सैनिक असंतोष नहीं, अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह, यहाँ पर गलती हो गई। बी ऑप्शन जो है वो सही है, सैनिकों का असंतोष नहीं है तत्कालीन कारण, बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला देखते हैं, मंगल पांडे की घटना हुई थी। तो मंगल पांडे की घटना जो हुई थी बैरकपुर में, बी ऑप्शन सही है। व्याख्या देखते हैं, 29 मार्च 1857 को बैरकपुर में सैनिकों ने चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया और एक सैनिक मंगल पांडे ने अपने एजुडेंट पर आक्रमण कर उसकी हत्या कर दी। अगला, मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हुए हैं? तो ये हैं मेरठ, बैरकपुर से, बैरकपुर छावनी से। अगला है, मंगल पांडे सिपाही था, तो किस नेविट इन्फेंट्री का था? तो यहाँ पर आंसर नहीं दिया गया है। थर्टी फोर, यहाँ पर शायद फोर्टी नाइन या फिर थर्टी फोर, यहाँ पर जो यहाँ पर जो आंसर दिए हैं वो प्रिंटिंग की मिस्टेक है, तो आंसर है thirty four B, Bengal native infantry के छः छठवीं कंपनी में एक सैनिक सिपाही थे। अगला है 1857 के विद्रोह में, विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहेब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? तो साहेब ए आलम का खिताब जो है वो मिला था बख्त खां को, बख्त खां। 1857 में विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने बख्त खां को साहेब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था। बख्त खां एक पख्तून था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने वह सूबेदार के पद पर था तथा कंपनी की ओर से उसने प्रथम अंग्रेज अफगान युद्ध में भाग भी लिया था। बहादुर शाह ने अपने बड़े पुत्र मिर्जा मुगल तथा मिर्जा जहीरुद्दीन को मुख्य सेनापति घोषित किया, परंतु विद्रोह में वास्तविक नेतृत्व बख्त खां के पास जो है वो बख्त खान के पास था। अगला है 1857 की क्रांति का मुख्य कारण था। तो मुख्य कारण जो है वह ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। अगला है 1857 की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई थी? तो आंसर है मेरठ। 1857 की क्रांति 10 मई को मेरठ में हुई थी। यहाँ की तीसरी कैवलरी रेजिमेंट ने के सैनिकों ने चर्बीयुक्त कारतूसों को छूने से इनकार कर दिया तथा खुलेआम बगावत कर दी थी। 1857 में के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना घटी थी। तो ये है सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुँचना। 11 मई अठारह दिल्ली के मेरठ आए सैनिकों के दस्ते ने मुगल सम्राट बहादुर शाह से यह अपील की थी, सम्राट इन सिपाहियों का नेतृत्व स्वीकार करे। इस प्रकार सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुँचना पहली घटना थी। कानपुर में नाना साहब ने 5 जून अठारह को विद्रोह किया। बेगम हजरत महल ने 4 जून अठारह को प्रारंभ अवध लखनऊ के विद्रोह का नेतृत्व किया। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने जून अठारह के विद्रोह किया तथा वे 17 जून 1858 को शहीद हो गई थी। अगला है 1857 के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था। तो ये था रोटी और कमल। 1857 की संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया? तो इसका सही आंसर है सबसे पहले दिल्ली को किया। कैप्टन निकोलसन के नेतृत्व में तीन महीने की घेराबंदी के पश्चात 20 सितंबर अठारह को अंग्रेजों द्वारा दिल्ली की पुनः प्राप्ति कर ली गई। अगला क्वेश्चन है, अठारह के स्वतंत्रता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्म स्थली थी तो आंसर हो जाएगा बनारस बनार, बनारस। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम जो है मणिकर्णिका कर्णिका था, का जन्म 19 नवंबर 1835 को गोलघर में हुआ था, जो वर्तमान में वाराणसी में है। तो इनके, इनसे रिलेटेड बहुत सारी जो है बॉलीवुड ने मूवियाँ बना रखी हैं, तो आप उनको देख के इस जो कैरेक्टर है उसको समझ सकते हैं।
अगला है अठारह के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा खान बहादुर, ए ऑप्शन खान बहादुर बरेली। बरेली में रोहिलखंड के भूतपूर्व शासक के उत्तराधिकारी खान बहादुर ने अठारह के विद्रोह विद्रोह की रहनुमाई की। यद्यपि ब्रिटिश पेंशन पर गुजर बरस कर रहे खान बहादुर ने शुरू में इनमें से कोई दिलचस्पी नहीं ली, किंतु विद्रोह की लहर फैलती ही उन्होंने खुद प्रशासन संभाल लिया और करीब चालीस हजार सैनिकों को संगठित कर अपनी मजबूत सेना बनाई और अंग्रेजों का कड़ा मुकाबला किया। मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय ने इन्हें वायसराय का पद नियुक्त किया था। इस पद पर अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने हिंदुओं और मुसलमान, मुसलमानों के साथ समानता का व्यवहार किया और एक सुयोग्य राजनीतिज्ञ गुणों का प्रदर्शन उन्होंने किया। अगला महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है? तो ये है ग्वालियर में। रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा था, तो ह्यूरोज, ए ऑप्शन। रानी लक्ष्मीबाई झांसी के अंतिम मराठा राजा गंगाधर राव की विधवा पत्नी थी। जब किसी उत्तराधिकारी के अभाव में राजा गंगाधर राव की मृत्यु हो गई तो डलहौजी ने व्यापगत सिद्धांत के अंतर्गत अठारह सौ तिरपन में झांसी का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया। झांसी में 4 जून अठारह सौ सत्तावन को रानी लक्ष्मीबाई के नेतृत्व में विद्रोह का श्रीगणेश श्री गणेश हुआ। झांसी के पतन झांसी के पतन के बाद रानी ग्वालियर की ओर प्रस्थान कर गई, जहां तात्या टोपे के साथ अंग्रेजों को कई युद्धों में पराजित करने के बाद अंततः अंग्रेज जनरल ह्यूरोज से लड़ते हुए 17 जून अठारह को वे वीर गति को प्राप्त हुई। रानी की मृत्यु पर ह्यूरोज ने कहा था, भारतीय विद्रोह में यहाँ सोई हुई औरत अकेली मर्द है। तो इनका कथन कथन जो है है वो काफ़ी फेमस है और एग्ज़ाम में ये पूछा जाता है कि किस अंग्रेज ने ये कहा था, तो ह्यूरोज ने कहा था। किसके लिए कहा था? ये लक्ष्मीबाई जी के लिए कहा था। अगला है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा? तो यहाँ पर लख, लखनऊ पूछा है तो आंसर हो जाएगा Begum of Awadh, A option. Lucknow में विद्रोह का आरंभ 4 जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ। विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। अगला क्वेश्चन है, वह महिला जिसने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, तो आंसर हो जाएगा बेगम हजरत महल। लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया था? तो हो जाएगा बेगम हजरत महल।
निम्नलिखित में से कौन इलाहाबाद में अठारह के संग्राम का नेता था? तो आंसर हो जाएगा मौलवी लिया, लियाकत अली। इलाहाबाद में अठारह के संग्राम में विद्रोही, विद्रोहियों का कमान मौलवी लियाकत अली ने संभाली। बाद में यहाँ के विद्रोह को जनरल नील ने समाप्त किया। अगला क्वेश्चन है, अठारह के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अवध से। अठारह के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या अवध से थी। वास्तव में उस समय अवध में शायद ही ऐसा कोई परिवार रहा हो जिसका कोई सदस्य सेना में न रहा हो। केवल अवध से ही लगभग पचहत्तर हज़ार सैनिक सेना में थे। अगला है, नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? तो यहाँ पर हो जाएगा तात्या टोपे। कानपुर में 5 जून अठारह को नाना साहब को पेशवा मानकर स्वतंत्रता की घोषणा की गई। नाना साहब को सेनापति commander in chief Tatya Tope से बहुत सहायता मिली थी। अजीमुल्ला खां सलाहकार थे। तो ये सलाहकार किसके थे? नाना साहब के। वर्ष अठारह के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे किसके मित्र ने खो, धोखा दिया तथा अंग्रेज़ों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? तो यहाँ पर सही आंसर है तात्या टोपे। तात्या टोपे के मित्र ने उनको धोखा दिया और बंदी बनाकर मार दिया गया। तात्या तात्या टोपे को रामचंद्र पांडुरंग के नाम से भी जाना जाता है। वे अठारह के विद्रोह, भारतीय विद्रोह के प्रमुख नेता थे। उनका जन्म महाराष्ट्र में यो, ये ओला गाँव में हुआ था। वे अपने पिता पांडुरंग राव टोपे के साथ बिठूर आ गए, जहाँ वे पेशवा के दत्तक पुत्र नाना धोंडो पंत, जिन्हें नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है, और राजा माधव सिंह जी के मित्र बन गए। अठारह सौ एटीन फिफ्टी वन में डलहौजी ने नाना साहब को उनके पिता को पेंशन से वंचित कर दिया। उधर तात्या टोपे पहले से ही ब्रिटिशों को अपना शत्रु मान चुके थे। दोनों ने मिलकर कानपुर में ईस्ट इंडिया कंपनी की भारतीय टुकड़ी को जीतकर नाना साहब के आधिपत्य को स्थापित किया। तात्या स्वयं सेना के कमांडर इन चीफ बन गए। नाना साहब से अलग होने के बाद तात्या टोपे अपना मुख्यालय कालपी ले गए और रानी लक्ष्मीबाई के साथ मिल गए। दोनों ने मिलकर बुंदेलखंड क्षेत्र में विद्रोह का नेतृत्व किया। जनरल ह्यूरोज ने ग्वालियर के इस ऐतिहासिक युद्ध में उन्हें हराया, जिनमें रानी लक्ष्मीबाई वीरगति को प्राप्त हुई। ग्वालियर खो देने के पश्चात तात्या टोपे ने सागर एवं नर्मदा क्षेत्र, खानदेश एवं राजस्थान में सफलतापूर्वक गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया। एक वर्ष तक अंग्रेज़ सेनाएँ पकड़ने में नाकाम रही। अंततः उनके एक विश्वास विश्वसनीय मित्र मानसिंह ने उन्हें धोखा देकर उस समय पकड़वा दिया जब वे पोरों के जंगल में अपने कैंप में शयन कर रहे थे। यहाँ से उन्हें पकड़कर शिव, शिवपुरी लाया गया और सैनिक अदालत में 18 अप्रैल 1859 को उनको फांसी दे दी गई। अगला क्वेश्चन है, अठारह में निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? तो ये नाम था तात्या टोपे जी का। अगला क्वेश्चन है, कुंवर सिंह अठारह के विद्रोह में एक प्रमुख सेना नायक थे, वह निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? तो यहाँ पर जो सही आंसर है कुंवर सिंह बिहार से। अठारह में जगदीशपुर में विद्रोह की अगुवाई करने वाले ला कुंवर सिंह बिहार के आरा ज़िले से संबंधित थे। जब उन्होंने अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया, उस समय 80 वर्ष के थे। प्रकृति ने उन्हें अदम्य शौर्य, वीरता और सेनानायक के आदर्श गुणों से वर्णित किया था। इसी कारण उन्हें सही रूप में विद्रोह के दौरान बिहार का सिंह माना जाता। उन्होंने शाहाबाद ज़िले में अंग्रेज़ों की सत्ता का तख्ता पलट दिया और अपनी सरकार स्थापित की। वह कानपुर पर संयुक्त आक्रमण के लिए नाना साहेब की मदद हेतु कालपी की ओर बढ़े। वह विद्रोह की मशाल विद्रोह की मशाल रोहतास, मिर्जापुर, रीवा, बांदा और लखनऊ तक ले गए, जहाँ उनका अत्यंत सम्मानपूर्वक स्वागत किया गया। अपनी अंतिम सफलता के रूप में उन्होंने राजगृह नगर यानी जगदीशपुर के निकट अंग्रेज़ों को बुरी तरह पराजित किया। इसी युद्ध के दौरान कुंवर सिंह बुरी तरह घायल हो गए और 26 अप्रैल अठारह को उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु के बाद उनके भाई अमर सिंह ने दिसंबर अठारह तक अंग्रेज़ों के साथ जो है संघर्ष जारी रखा। अगला क्वेश्चन है, अठारह की क्रांति के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों का नेता कौन था? तो हो जाएगा नाम यहाँ पर बी ऑप्शन, कुंवर सिंह, बाबू कुंवर सिंह। कुंवर सिंह ने अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया था? तो आंसर हो जाएगा बिहार। अठारह का विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? ये हो जाएगा कुंवर सिंह। जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? जगदीशपुर भी बिहार में तो कुंवर सिंह। जगदीशपुर के राजा कौन थे? तो कुंवर सिंह, बी ऑप्शन। पटना के अठारह के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे तो नाम हो जाएगा राजपूत कुंवर सिंह।
पटना बिहार के निकट जग, जगदीशपुर के जमींदार कुंवर सिंह ने विद्रोह की नेतृत्व किया था। उनकी जमींदारी कंपनी की नीतियों के कारण छिन गई थी। फलस्वरूप उन्होंने अपने रोष की अभिव्यक्ति विद्रोह में कर दी थी। निम्नलिखित में से कौन असम में अठारह की क्रांति का नेता था? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर हो जाएगा दीवान मनीराम दत्त। दीवान मनीराम दत्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है, असम में अठारह की क्रांति के समय यहाँ के दीवान मनीराम दत्त ने वहाँ की अंतिम राजा के पौत्र कंदर्पेश्वर सिंह को राजा घोषित करके विद्रोह की शुरुआत की, परंतु परंतु शीघ्र ही विद्रोह का दमन करके मनीराम को फांसी दे दी गई। तो असम का हमें याद रखना है, चूँकि हमें बिहार, दिल्ली और बनारस सॉरी लखनऊ और इन जगह के तो याद रहते हैं, लेकिन जैसे असम हुआ और भी अभी नाम आएँगे तो उनकी बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अभी ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी नए हैं। अगला देखते हैं अठारह के विद्रोह का बिहार में 15 जुलाई अठारह से 20 जनवरी अठारह तक केंद्र था। तो आंसर हो जाएगा जगदीशपुर। बिहार में अठारह के विद्रोह का केंद्र जगदीशपुर था, जहाँ जमींदार कुंवर सिंह के नेतृत्व संभाला तथा शाहाबाद ज़िले में अंग्रेज़ों की सत्ता का तख्ता पलट कर अपनी सरकार स्थापित की। बिहार के विद्रोह को पटना डिवीज़न कमिश्नर, कमिश्नरी के कमिश्नर विलियम टेलर और बंगाल गोलंदाज फौज के मेजर विंसेंट आयर द्वारा दबा दिया गया। तो यहाँ से ये भी बनता है कि टेलर और बंगाल के गोलंदाज जो थे मेजर विंसेंट द्वारा जो है इस विद्रोह यहाँ पर दबाया गया था। अगला है अठारह की क्रांति में अंग्रेज़ों व जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित करने वाला था। तो आंसर हो जाएगा औवा के ठाकुर कुशाल सिंह। तो ये भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये राजस्थान से संबंधित है तो ज़्यादा चांस नहीं बनते, लेकिन फिर भी हमें याद रखना है कि औवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने अठारह ईस्वी की क्रांति में अंग्रेज़ों और जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया था। अगला निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा जयपुर जो है वो बिल्कुल भी इसमें शामिल नहीं था। बाकी अजमेर, नीमच, औवा जो है वो सारी के सारे इसमें सम्मिलित थे। निम्नलिखित में से किसने अठारह में अंग्रेज़ों से संघर्ष किया था? तो आंसर हो जाएगा शहादत खान। यहाँ पर देखते हैं नीचे।
आगे है, निम्नलिखित में से कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेज़ों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो सबसे सबसे कट्टर दुश्मन मौलवी अहमदुल्ला शाह। तो यहाँ पर व्याख्या देखते हैं उनकी। मौलवी अहमदुल्ला शाह ने फैजाबाद, अब ये फैजाबाद से संबंधित है तो हमें ये भी याद रखना है, कूट देकर भी पूछ सकता है और एक एक क्वेश्चन के रूप में भी पूछ सकता है, तो हमें याद रखना है बिल्कुल सही, एकदम फैक्ट दिमाग में छप जाना चाहिए। अठारह के विद्रोह को अपना नेतृत्व उन्होंने प्रदान किया। ये अंग्रेज़ों के सबसे कट्टर दुश्मन थे। वह मूलतः तमिलनाडु के अर्काट में रहने वाले थे, पर वह फैजाबाद में आकर बस गए। उन्होंने भारत के विभिन्न धर्मानुयायियों धर्मानुयायियों का आह्वान करते हुए कहा कि सारे लोग काफिर अंग्रेज़ों के विरुद्ध खड़े हो जाओ और उन्हें भारत से बाहर खड़े खरीद दो। उनके, इनके बारे में अंग्रेज़ों ने कहा है, अदम्य साहस के गुणों से परिपूर्ण और दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति तथा विद्रोहियों में सर्वप्रथम सैनिक हैं। उनकी गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार ने पचास हज़ार रुपये का इनाम रखा था। अगला क्वेश्चन है, अठारह के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? तो यहाँ आंसर हो जाएगा गालिब ने। गालिब ने अठारह को देखा था। अगला है, सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गाविल, गालिब का मूल स्थान था। तो मूल स्थान जो है वो है आगरा और इनकी जो मृत्यु है 1869 दिल्ली में हुई है। आगे देखते हैं, आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह में किसने भाग नहीं लिया? तो किसने भाग यहाँ पर नहीं लिया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा भगत सिंह, क्योंकि भगत सिंह तो बहुत बाद के हैं और ये अठारह की बात की बात हो रही है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा भगत सिंह। और गालिब से रिलेटेड भी बहुत सारे जो है मूवी हैं और सीरियल भी हैं, तो अगर गालिब को अच्छे से और विस्तार पूर्वक से देखना है तो हम उसके माध्यम, फ़िल्मों के माध्यम से देख सकते हैं, सीरियल के माध्यम से भी देख सकते हैं। आगे देखते हैं, यहाँ पर व्याख्या जो है वो वही है जो मैंने बताया। आगे है अठारह सत्तावन के विद्रोह से निम्नांकित में से कौन संबंध नहीं है था? नहीं था तो ये है ऊधम सिंह। ऊधम सिंह भी बाद में आते हैं और ये क्रांतिकारी होते हैं और इन्होंने जनरल डायर को लंदन जाके उनकी हत्या कर दी थी। व्याख्या देखते हैं, ऊधम सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंध नहीं है, पंजाब की क्रांतिकारी थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने के लिए उन्होंने तत्काल तत्कालीन पंजाब के गवर्नर माइकल ओडायर को लंदन में मार्च 1940 में हत्या कर दी थी।
गवर्नर माइकल ओ डायर की लंदन में मार्च 1940 में हत्या कर दी थी, जिसके लिए उन्हें गिरफ्तार करके मृत्युदंड दे दिया गया। बेगम हजरत महल ने लखनऊ में, कुंवर सिंह ने बिहार में और मौलवी अहमदुल्ला ने फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन का नेतृत्व किया था। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? तो यहाँ पर हो जाएगा ग्वालियर के सिंधिया। तो इन्होंने साथ दिया था अंग्रेजों का। व्याख्या देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संघर्ष में ग्वालियर के सिंधिया ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी। यूरोपीय इतिहासकारों ने ग्वालियर के मंत्री सर दिनकर राव और हैदराबाद के मंत्री सालार जंग की राजभक्ति की बहुत सराहना की। संकट के समय कैनन ने कहा था, यदि सिंधिया भी विद्रोह में शामिल हो जाते तो मुझे कल ही बिस्तर गोल करना होता। तो ऐसा कैनन ने कहा है कि अगर वो भी, ये भी उनके साथ मिल जाते तो हमें यहाँ से बिल्कुल से भागना ही पड़ता। अगला है, भारत में शिक्षित वर्ग मध्य, भारत में शिक्षित शिक्षित मध्य वर्ग ने इसमें क्या किया था? तो ये यहाँ पर हो जाएगा तटस्थ थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो शिक्षित वर्ग है वो इसमें तटस्थ थे। व्याख्या देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शिक्षित वर्ग ने कोई रुचि नहीं ली, जो उस महासमर की असफलता के प्रमुख कारणों में से था। विद्रोही जिस प्रकार अंधविश्वास का उपयोग करके करते या प्रगतिशील समाज उपाय उपायों का विरोध करते थे, उसमें शिक्षित भारतीय उनसे बिदक कर दूर हो गए। शिक्षित भारतीय देश का पिछड़ापन दूर करना चाहते थे। उनके मन में यह गलत विश्वास भरा था कि अंग्रेज आधुनिकीकरण का यह काम पूरा करने में उनकी सहायता करेंगे, जबकि जमींदार, पुराने शासकों और सरदारों तथा दूसरे सामंती तत्वों के नेतृत्व में लड़ने वाले विद्रोही देश को पीछे ले जाएँगे। कुछ समय बाद ही शिक्षित भारतीयों ने अपने अनुभव से जाना कि विदेशी शासन देश का आधुनिकीकरण करने में न सिर्फ असमर्थ साबित हुआ, बल्कि उसे गरीब और पिछड़ा बनाए रखा। इस मामले में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से दूरदर्शी सिद्ध हुए। आगे है, निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो यहाँ पर जो है जमींदार शामिल थे, यहाँ पर नहीं लिया ये पूछा है, और कृषक भी शामिल थे, तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर डी ऑप्शन जो है, कृषक और जमींदार इसमें विद्रोह में शामिल नहीं थे, ये है यहाँ पर। व्याख्या देखते हैं। अठारह का विद्रोह बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ था और, और इसे जनता का व्यापक समर्थन प्राप्त था। फिर भी पूरे देश को या भारतीय समाज के सभी अंगों तथा वर्गों को यह उनकी लपेट में नहीं ले नहीं ले सका। यह दक्षिणी भारत तथा पूर्वी भारत और पश्चिमी भारत के अधिकांश भागों में नहीं फैल सका। भारतीय रजवाड़ों के अधिकांश शासक तथा बड़े जमींदार पक्के स्वार्थी तथा अंग्रेज़ों की शक्ति के भयभीत थे और वे विद्रोह में शामिल नहीं हुए। ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, हैदराबाद के निजाम, जोधपुर के राजा, भोपाल के नवाब, पटियाला, नाभा, जींद के सिख एवं पंजाब के दूसरे सिख सरदार, सर कश्मीर के महाराजा, दूसरे अंग्रेज़ सरदार, बड़े जमींदारों ने विद्रोह को कुचलने में अंग्रेज़ों की सक्रिय सहायता की। गवर्नर जनरल कैनन ने बाद में एक टिप्पणी की थी, इन शासकों द्वारा सरदारों ने तूफ़ान के आगे बाँध की तरह काम किया, वरना यह तूफ़ान एक ही लहर में हमें बहा ले जाता। उच्च तथा मध्य वर्ग के अधिकांश लोग विद्रोहियों के आलोचक थे। विद्रोह में शामिल अवध के बहुत से तालुकदारों, बड़े जमींदारों ने अंग्रेज़ों से यह आश्वासन पाकर उनकी जागीरें जागीरें जो है वापस दे दी जाएँगे, विद्रोह से किनारा कर दिया। ग्रामीण जनता के हमलों का निशाना सूदखोर साहूकार थे, इसलिए वे स्वाभाविक तौर पर विद्रोह के शत्रु हो गए। आधुनिक शिक्षा प्राप्त भारतीयों ने भी विद्रोह का साथ नहीं दिया। शिक्षित भारतीय देश का पिछड़ापन समाप्त करना चाहते थे। उनके मन में यह गलत विश्वास भरा था कि अंग्रेज़ आधुनिकीकरण के ये काम पूरा करने में उनकी सहायता करेंगे। अगला, निम्न में से कौन सा क्षेत्र अठारह के विद्रोह से प्रभावित नहीं हुआ था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा चित्तौड़। अठारह के विद्रोह में चित्तौड़ प्रभावित नहीं हुआ था, जबकि झांसी, जगदीशपुर, लखनऊ इस क्षेत्र में विद्रोह के केंद्र थे। और रानी लक्ष्मीबाई जो है वो झांसी की, कुंवर सिंह जो है जगदीशपुर के, बेगम हजरत महल जो है वो है लखनऊ की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अठारह के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित था? मतलब बिहार में भी ऐसा कोई भाग था जो यहाँ पर नहीं सम्मिलित था, तो वो है पटना। बी ऑप्शन पटना यहाँ पर सही है। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। अठारह के विद्रोह के दौरान बिहार में आरा, दीन दीनापुर, गया, पटना, मुजफ्फरपुर तथा शाहाबाद विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे, जबकि मुंगेर का क्षेत्र इस विद्रोह से अप्रभावित रहा। और यहाँ पर केवल अच्छा, यहाँ पर जो है मुंगेर है ना कि पटना है, तो ये मुझे पढ़ने पढ़ने में देखने में गलती हो गई, तो आप मुझे माफ़ करिएगा। आगे देखते हैं। अब यहाँ पर दो सूचियाँ दी गई हैं और उसका मिलान करना है। बख्त खां जो हैं, बख्त खां दिल्ली में देखते हैं, बख्त खां जो थे वो दिल्ली में, तो हम एक मिलाया तो फिफ्थ जो है, फिफ्थ दो जगह दिया है। आगे देखते हैं, कुंवर सिंह जो है, कुंवर सिंह का मिलान करेंगे। मौलवी अहमदुल्ला, मौलवी अहमदुल्ला जो है उसका मिलान है अवध से। कुंवर सिंह का है, कुंवर सिंह का हो जाएगा आरा, आरा से, और नाना साहब का कानपुर से। तो इस हिसाब से जो है हमारा सी ऑप्शन जो है वो यहाँ पर सही बैठता है। अगला फिर से देखते हैं, फिर से दो सूचियाँ दी गई हैं और उसका मिलान करना है। तो यहाँ पर रानी झांसी, रानी लक्ष्मीबाई का झांसी से, लखनऊ का है बेगम हजरत महल, कानपुर का भी हमने देखा था, फैजाबाद का है, फैजाबाद का हो जाएगा तीसरा और चौथा और तीसरा, और कानपुर का है, कानपुर का अजीमुल्ला, अजीमुल्ला खां, और फैजाबाद का है मौलवी अहमद शाह। तो यहाँ पर तीन चार दो एक, तो तीन चार तीन दो एक जो है वो ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला यहाँ पर व्याख्या जो है वो वही है जो वहाँ पर दी गई थी। आगे देखते हैं, फिर से दी गई है और उसका कूट मिलान करना है। तो नाना साहेब, नाना साहेब का है मनीराम दीवान असम, नवाब हमी अली, अली खान। यहाँ पे क्रांतिकारियों के नाम है और दूसरी जगह स्थान। तो चौ डी का जो फोर है तो यहाँ पर देखते हैं डी जो है दो जगह है और यहाँ पर देखते हैं नाना साहेब जो हैं कानपुर हैं। नवाब हामिद अली खां हैं दिल्ली। मौलवी अहमद उल्लाह जो है वो है लखनऊ। लखनऊ का इसलिए क्योंकि बेगम हजरत महल को अभी हद तक हमने देखा और यहाँ पर जो है मौलवी अहमद उल्लाह भी हैं लखनऊ के, तो ये भी हमें याद रखना है। और नवाब हामिद अली खां, तो हमने बख्त खां बख्त खां देखा था, तो ये भी है नवाब हामिद अली खां। और मनीराम असम के, ये तो देख ही चुके थे। अगला है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे बेंटिक। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग भारत के कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल था तथा ब्रिटिश शासन के अधीन नियुक्त भारत का पहला वायसराय था। तो हमें वायसराय भी याद रखना है कि ये पहले थे और अंतिम गवर्नर जनरल जो है वो भी यही थे, तो ये याद रखना है। अगला अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो कैनिंग थे। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो कैनिंग थे। सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो कैनिंग। अगला है अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बैरकपुर में कौन ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था? तो बैरकपुर में पूछा है तो आंसर हो जाएगा हैर्स हैरसे हैरसे। अगला है अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो ये हो जाएगा कैनिन, कैनिन ही है। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिन ने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? तो पामस्टन। जिस समय भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, ब्रिटेन में विस्काउंट पामस्टन ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। उसका कार्यालय कार्यकाल अठारह सौ पचपन से अंठावन तक का था। अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल हुआ? तो यहाँ पर जो आंसर है किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण से ये असफल हो जाता है। अगला यहाँ पर देखते हैं व्याख्या। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता का मुख्य कारण किसी सामान्य योजना एवं केंद्रीय संगठन की कमी थी। विद्रोह में नेताओं में कोई संगठन की भावना देखने में नहीं आई। एटी टू वर्षीय मुगल सम्राट बहादुर शाह कमजोर थे। उनके द्वारा विभिन्न सरदारों का आह्वान करना काफ़ी नहीं था। साथ ही विद्रोहियों ने वीरता तो दिखाई और सरकार का विनाश कर वे विनाश करने पर भी तुले हुए प्रतीत होते थे, किंतु ऐसा करने के लिए उनके पास किसी सुनियोजित कार्यक्रम का अभूत का पूर्ण अभाव था। इसमें अनुशासन की कमी भी थी। कभी-कभी तो वे अनुशासन, अनुशासित सेना के बजाय दंगाई भीड़ की तरह व्यवहार करते थे। विदेशी शासन के प्रति एक साझी घृणा को छोड़कर और कोई सूत्र और कोई संबंध सूत्र नेताओं के बीच नहीं था। किसी क्षेत्र विशेष से ब्रिटिश सत्ता को उखाड़ फेंकने के बाद उन्हें पता भी नहीं होता था कि उनकी जगह किस प्रकार की राजनीतिक सत्ता या संस्थाएँ स्थापित की जाएँगी। उनके पास एक भविष्योन्मुख कार्यक्रम, सुसंगत विचारधारा, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य और भावी समाज और अर्थव्यवस्था के प्रति एक सुस्पष्ट दृष्टिकोण का अभाव था। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल हुआ क्योंकि क्योंकि यहाँ पर जो है वो सारे के सारे सही हैं। भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता में कमी थी। भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया था। ब्रिटिश सिपाही कहीं अच्छे सुसज्जित और संगठित थे, तो डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। विद्रोह के समय भारतीयों में एकता के अभाव के चाहे जो भी कारण रहे हों, किंतु विद्रोह के एक घातक सिद्ध हुए। विद्रोह विद्रोहियों के लक्ष्य को धक्का पहुँचाने के लिए यह अकेली कमजोरी नहीं थी। भारतीय सिपाही बहादुर तथा स्वार्थ रहित तो थे, मगर उनमें अनुशासन और एकता का अभाव था। बम्बई और मद्रास की सेनाएँ राजभक्त रहीं। अवध और रोहिलखंड के तथा अन्य उत्तरी भारत के सामंतवादी तत्वों ने विद्रोह का नेतृत्व किया, किंतु दूसरी ओर अन्य सामंतवादी तत्वों ने जैसे पटियाला, जींद, ग्वालियर, हैदराबाद के राजाओं ने इस विद्रोह के दमन के लिए सहायता भी दी। यूरोपीय इतिहासकारों ने ग्वालियर के मंत्री सर दिनकर राव और हैदराबाद के मंत्री सलार जंग की राजभक्ति की बहुत सराहना की। रणनीति और रणकौशल की दृष्टि से भी अंग्रेजी सेनाएँ भारतीय विद्रोही से बहुत आगे थी आगे थी। वे भारतीय सिपाहियों की तुलना में अधिक सुसज्जित थी। अतः अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के उपयुक्त कारण जो थे वो सभी जिम्मेदार थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का जो है वो साथ नहीं दिया। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिकारियों ने दिल्ली लखनऊ में अपना जीवन खोया था? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा नील ने खोया था, हैवलॉक ने खोया था और सर हेनरी लॉरेंस ने खोया था। नील ने, हैवलॉक ने और लॉरेंस ने। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और यहाँ पर एक ऑप्शन था पहला, जिसमें जॉन निकोलसन, इनकी जो मृत्यु है दिल्ली पर अधिकार करने के क्रम में हुई थी। बाकी जो हैं वो लखनऊ में थे, जैसे लॉरेंस, हैवलॉक और नील, इनकी मृत्यु जो है लखनऊ में हुई थी। अगला है विचार करना है, ए और आर दिया गया है और देखना उसकी व्याख्या सही है। अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा। बहादुर शाह जफर के नेतृत्व को जन सहयोगी नहीं मिला था और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासक उनका साथ देने में कतरा गए। तो यहाँ पर जो सही है वो दोनों ही सही है और उसकी व्याख्या जो है वो भी सही है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की नींव दी है? तो हो जाएगा षड्यंत्र की नींव दी है आउट्रम और टेलर ने। व्याख्या देखते हैं, सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताया। आउट्रम का विचार था कि यह मुस्लिम षड्यंत्र था जिसमें हिंदू शिकायतों का लाभ उठाया गया। जॉन लॉरेंस कहते हैं और सीले कहते हैं कि यह केवल सैनिक विद्रोह था। सीले के अनुसार अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यह पूर्णतः देशभक्ति रहित और स्वार्थ स्वार्थी विद्रोही सैनिक विद्रोह था, जिसमें न कोई स्थानीय नेता ही रहा, न ही इसे सर्वधारण सर्व साधारण का समर्थन प्राप्त है। उन, उनके अनुसार यह एक संस्थापित सरकार के विरुद्ध भारतीय सेना का विद्रोह था। और टी आर होम्स के, के अनुसार यह बर्बरता और असभ्य के बीच युद्ध था। तो जिन्होंने जो जो कथन पूछे हैं वो एग्जाम में कूट देकर पूछे जाते हैं। तो अगर हम उनका जो कथन है बार बार इस वीडियो को देखेंगे तो हमें याद ही हो जाएगा। आगे देखते हैं, आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, तो वो हो जाएगा V D Savarkar, C option. और इनकी जो पुस्तक है the Indian war of independence 1857, विद्रोह को सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम की उन्होंने संज्ञा दी थी। अगला अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किसने दिया था? तो वी डी सावरकर ने। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा S N Sen, D option यहाँ पर सही है। अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के सरकारी इतिहासकार सुरेंद्र नाथ सेन, जिनकी पुस्तक 1857 में प्रकाशित हुई थी। तो ये ऐसे सरकारी इतिहासकार थे।
अगला क्वेश्चन है भारतीय, ये वाला जो क्वेश्चन है सरकारी इतिहास वाला, ये आया हुआ क्वेश्चन है, तो इस, इसको ध्यान में रखेंगे। अगला है भारतीय इतिहास में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारण पर लिखने वाला पहला प्रथम भारतीय था। तो यहाँ पर हो जाएगा सही answer sir Syed Ahmad Khan. Sir Syed Ahmad Khan द्वारा लिखित पुस्तक असबाब ए बगावत ए हिंद वर्ष अठारह एटीन फिफ्टी नाइन में प्रकाशित हुई थी। 1857 के विद्रोह के कारणों की उन्होंने चर्चा यहाँ पर की गई थी इस पुस्तक में। अगला है तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना प्रथम ना राष्ट्रीय और ना ही ये स्वतंत्रता संग्राम था। तो ये किसने कहा था? ये कहा था आर सी मजूमदार ने। इनकी जो पुस्तक का नाम the Sepoy Mutiny and the Rebellion of 1857 को स्वतंत्र रूप से अठारह सौ सत्तावन में प्रकाशित, अठारह सौ सत्तावन उन्नीस सौ सत्तावन उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित किया गया। मजूमदार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को तथा कथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना प्रथम ना राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम उन्होंने कहा है। अगला क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक अवधारणा सही है? तो यहाँ पर जो अवधारणा सही है वो है इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को मृत प्राण बना दिया। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के परिणाम स्वरूप भारत शासन की बागडोर कंपनी के हाथों से निकलकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चली गई तथा उसकी शासन प्रणाली में आमूलचूल परिवर्तन किया गया। अतः जो सी ऑप्शन है, यहाँ पर जो सी ऑप्शन था, ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मृत प्राण बना दिया था, तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला देखते हैं, महारानी विक्टोरिया के भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लाने की घोषणा कब की गई थी? तो इसका सही आंसर है एक नवंबर 1858। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दमन के पश्चात एक नवंबर 1858 को महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की। इस घोषणा के बाद भारत में कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया और भारत को सीधे ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया। एक भारत मंत्री और सचिव पंद्रह सदस्यों वाली इंडियन काउंसिल की स्थापना की गई। तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग को ही भारत का प्रथम गवर्नर बनाया है। अगला क्वेश्चन है, सम्राज्ञी विक्टोरिया ने 1858 की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने के का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? तो यहाँ पर जो है देसी रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी गई थी।
व्याख्या देखते हैं। अठारह के विद्रोह का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा थी। यह उद्घोषणा एक नवंबर अठारह को इलाहाबाद में के दरबार में लॉर्ड कैनिंग द्वारा उद्घोषित की गई थी। तो यहाँ से भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि उनके उद्घोषणा पत्र को किसने पढ़ा था? तो आंसर हो जाएगा हमारा लॉर्ड कैनिंग ने। कहाँ पर पढ़ा था? तो हो जाएगा आंसर इलाहाबाद। और डेट क्या थी? एक नवंबर 1858 को। इसमें भारत में कंपनी के शासन को समाप्त कर भारत का शासन सीधे क्राउन के अधीन कर दिया गया। इस घोषणा, उद्घोषणा में भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार पर रोक, लोगों के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप न करना, एक समान कानूनी सुरक्षा सबको उपलब्ध कराना शामिल थे। भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय और विलय की नीति का परित्याग कर दिया गया और सरकार ने राजाओं को गोद लेने की अनुमति प्रदान की, तथापि अन्य आश्वासन ब्रिटिश शासन द्वारा पूरे नहीं किए जा सके। अगला है महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा का उद्देश्य था। तो यहाँ पर जो उद्देश्य था वो था भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी प्रचार का परित्याग करना। दूसरा था भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन क्राउन के अंतर्गत रखना, ये भी था। तो एक और दो जो है वो सही है। आगे व्याख्या देखते हैं। ब्रिटिश सरकार ने 18 वर्ष अठारह सौ अंठावन में एक अधिनियम लागू किया, जिसे भारतीय प्रशासन सुधार अधिनियम कहते हैं। इस अधिनियम के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत कर दिया गया और ब्रिटिश सरकार ने भारतीय प्रदेशों का प्रबंध सीधा अपने हाथ में ले लिया। इस अधिनियम के तहत 1858 में महारानी विक्टोरिया ने एक घोषणा की, जिसमें यह उद्घोषणा किया गया कि जब अब से भारत का शासन ब्रिटिश शासन के द्वारा व उनके वास्ते सेक्रेटरी ऑफ़ स्टेट द्वारा चलाया जाएगा। गवर्नर जनरल को वायसराय की पदवी दी गई, जिसका अर्थ था कि वह राजा का प्रतिनिधि था। रानी विक्टोरिया ने सम्राज्ञी की पदवी धारण की और इस प्रकार ब्रिटिश भारत ने भारत के आंतरिक मामलों में दखल देने की असीमित शक्तियाँ धारण कर ली। संक्षेप में भारत पर ब्रिटिश सर्वोच्चता दृढ़ सुदृढ़ रूप से स्थापित कर दी गई। साथ ही रानी विक्टोरिया द्वारा घोषणा की गई घोषणा द्वारा देसी राज्यों को यह आश्वासन दिया गया कि उनका अस्तित्व जो है वो बना रहेगा। स्पष्ट है कि भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करने की घोषणा की गई थी। ब्रिटानिका द्वारा प्रकाशित the history of India नामक पुस्तक के यहाँ पर जो है वो लिखी गई है।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह के विद्रोह के दमन भारतीय फौज के नवगठन से संबंधित है? तो ये आंसर हो जाएगा पील पील आयोग। अठारह के विद्रोह के दमन के बाद ब्रिटिश सरकार ने भारतीय फौज के नव गठन के लिए पील आयोग का गठन किया था, जिस, जिसने सेना की रेजिमेंट को जातीय समुदाय और धर्म के आधार पर विभाजित किया। सैनिक, यूरोपीय सैनिकों की संख्या अठारह से पूर्व जो थी फोर्टी एट थाउज़ेंड थी और अब जो है पैंसठ हज़ार कर दी गई तथा भारतीय सैनिकों की संख्या जो है घटा दी गई और एक लाख चालीस हज़ार कर दी गई थी, जो दो लाख अड़तीस हज़ार पहले थी। बंगाल में यूरोपीय कंपनियों का भारतीय सैनिकों से एक अनुपात दो अनुपात रखा गया, जब मद्रास और बम्बई में यह अनुपात एक और तीन रखा गया। अगला अठारह के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का उन प्रांतों का सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर गोरखा, सिख और पंजाबी जो है यहाँ पर चयन किया गया। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। अठारह के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का चयन गोरखा, सिख, पंजाब के उत्तर प्रांत से किया। अठारह के विद्रोह को भड़काने में उत्तर प्रदेश, बिहार के सैनिकों ने महत्वपूर्ण भूमिका जो है निभाई थी, इसलिए ब्रिटिश सरकार ने उन्हें संदेह की दृष्टि से देखती थी। विद्रोह के समय बंगाल के सेना से सात प्रतिशत और उत्तरी पश्चिम यूपी प्रांत के थे। विद्रोह के लिए भारतीय उत्तरदायी थे। इसी कारण एक नवंबर 1858 को महारानी विक्टोरिया ने घोषणा पत्र के अंतर्गत सेना का पुनर्गठन किया गया, जो विभाजन और प्रतिलोभन की नीति पर आधारित था। तो स्टूडेंट, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और और मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।